How badly I need you now. I need you now. I need you.
तो दोस्तों मैं वापस आ चुका हूँ एक और नई gameplay video के साथ, और आज हम फिर से खेलने जा रहे हैं Minecraft. So let's play Minecraft. तो पिछले एपिसोड में जो है मैंने अपना एक आयरन फार्म बना लिया था, जिससे मुझे अनलिमिटेड आयरन मिलता रहता है। उस वीडियो पर जो है चार सौ सत्रह व्यूज़ आ चुके हैं, लेकिन सब्सक्राइबर्स एक सौ भी नहीं। आप मेरे पिछले तीनों Minecraft के एपिसोड्स देख चुके हैं और अभी भी ये वीडियो आप देख रहे हैं, लेकिन अभी तक आपने अगर चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो अभी क्या अभी चैनल को सब्सक्राइब करो। मैं इधर समाज सेवा करने के लिए नहीं बैठा हूँ। मैं नब्बे परसेंट से ज़्यादा बंदे तो चैनल को हम सब्सक्राइब करते ही नहीं, बस वीडियो देख के चले जाते हैं। क्या कर रहे हो यार यार ये बस शुरुआत है भाई, अभी तो और बहुत सारा एडवेंचर बाकी है इस वर्ल्ड के अंदर, इस दुनिया में अभी बहुत कुछ करना बाकी है। तो अगर वो एडवेंचर तुम मिस नहीं करना चाहते तो वीडियो सॉरी चैनल को सब्सक्राइब कर लो, ठीक है। तो आ, मैंने सोचा था कि अब की वीडियो में जो है माइनिंग करूँगा, लेकिन भैया मेरी मॉब से बहुत फटती है भाई। पिछले एपिसोड में भाई साहब शायद उससे भी पहले मैं गिर के मर गया। क्या मरा हूँ, क्या मौत मिली है मेरे को, गिर कर मौत। इसलिए भैया मैं तो थोड़ा डर गया। तो आज जो है मैं अपना trading hall बनाने का आइडिया लेके आया हूँ, क्योंकि trading hall से मुझे मिलेंगे आर्मर्स और बहुत सारी एन्चांटमेंट्स, जिससे जो है मैं और भी ज़्यादा पावरफुल बन सकूँगा। इसलिए मैं अपने पास के विलेज से जो है दो विलेजर्स को चुरा के लेके आ चुका हूँ, किडनैप करके लेके आ चुका हूँ। और दो लेके आया था जिनसे ट्रेडिंग करी थी, लेकिन उनको भी मैंने मार दिया, क्या पता कुछ हो। इसलिए मैंने जो है लेवल वन के दोनों विलेजर्स है, तो अभी ये दो अपने विलेजर्स है। तो चलो उस लोकेशन पर जहाँ पर हमें trading hall बनाना है। तो ये रही वो लोकेशन जहाँ पर जो है मैं अपना trading hall बनाने वाला हूँ। तो इसलिए मुझे यहाँ पर सबसे पहले तो सपाटीकरण करना पड़ेगा, प्लेन सरफेस बनाऊंगा तभी तो कुछ होगा। और इन चेस्ट में जो है मैंने अपने ट्रेडिंग का सामान और यहाँ पर बिल्ड बनाने के लिए बिल्डिंग का सारा जुगाड़ यहाँ पर रख दिया है। तो अभी पूरा का पूरा ग्राउंड मैंने सपाट कर दिया है, जहाँ पर खड्डे थे वो खड्डे भी मैंने भर दिए हैं। अब शुरू करते हैं मार्किंग करना। अब जो है मैं सबसे पहले मार्क करूँगा कि मुझे कैसा trading hall बनाना है। trading hall का डिज़ाइन मेरे दिमाग में है, तो सबसे पहले मार्क करना शुरू करते हैं। तो ये मैंने कुछ इस तरह से मार्क कर दिया है। अब जो है मैं यहाँ पर चार से पाँच ब्लॉक्स ऊंची दीवारें बनाऊंगा।
तो चलो अभी काम शुरू करते हैं। सबसे पहले यहाँ से स्टोन ब्रिक्स लेते हैं। स्टोन ब्रिक्स भाई बहुत माइनिंग करनी पड़ेगी इसके चक्कर में, बहुत सारी पिकेक्स टूटी है मेरी, बहुत सारा टाइम लगा है भाई इसको बनाने के लिए। मतलब यार मैंने कितने पचास से सॉरी तीस से स्टैक तो मैंने तोड़ ही दिए है शायद से पत्थर, तीस स्टैक मैंने पत्थर तोड़ दिए है। अभी फ़िलहाल ये सारी डर्ट जो है मैं फेंक देता हूँ, क्योंकि अभी इस डर्ट का कुछ काम धंधा तो है नहीं, कुछ काम तो है नहीं, तो इस डर्ट को मैंने साइड में फेंक देता हूँ। और स्टोन ब्रिक्स अपने चेस्ट में जो है अपनी इन्वेंट्री में जो रख देता हूँ। इधर कुछ नहीं, इधर वर्किंग स्टैंड है इनका वर्क ब्लॉक। तो अभी फिलहाल सारे स्टोन ब्रिक्स अपने इन्वेंट्री में डाल देते हैं जितने हो सकते हैं उतना, कौन बार बार चेस्ट की तरफ वापस आए। तो फिलहाल मेरा प्लान कुछ ऐसा है कि मैं जो है यहाँ पर साइड में कुछ अलग सा कर्व जो है इधर देने वाला हूँ अपने जो है पूरे का, कासल के लिए। मतलब एक तरीके से एक किला लगेगा, कासल नहीं, एक तरीके से किला लगेगा। तो भाई कैसे करूँ? ओके तो मैं ये यहाँ पर ब्लॉक एक छोड़ दूंगा, यहाँ पर एक छोड़ूंगा, फिर एक और आगे, फिर जो है इससे एक आगे। तो ये कुछ सही लगेगा क्या? नहीं यार मेरे को ये सही लगता नहीं रहा यार, लग तो नहीं रहा ये। रुको पहले ब्लॉक्स को वापस से सही से लगा देता हूँ। ओके डर्ट कहाँ पर है वो डर्ट सारी? ओके तो ये डर्ट को मैं वापस से वहाँ पर फिल कर देता हूँ। यार मेरे को समझ में नहीं आ रहा, इधर से ये तोड़ तोड़ देते हैं। ऐसा करता हूँ मैं यहाँ पे ब्लॉक लगाता हूँ और एक यहाँ पे ब्लॉक। ओके अब यहाँ से उसको थोड़ा सा और आगे बढ़ा देता हूँ। अब ये दोनों एक साथ जुड़ जाएंगे। ओके तो ये रहेगा, ये मस्त रहेगा। इससे जो है अंदर भी थोड़ा सा स्पेस बढ़ सकता है दो ज़रा सा। तो पहले जो है मैं यहाँ पर थोड़ी सी मार्किंग वार्किंग कर लेता हूँ। यहाँ पर चेस्ट बीच में आ गई भैया, अभी यहाँ पर तो मैं फ़िलहाल नहीं कर सकता, जब सारा सामान खाली हो जाएगा तब करेंगे। फ़िलहाल तो बस ये छोटी मोटी जो मैंने मार्किंग करके रखी है उस मार्किंग के ऊपर स्टोन ब्रिक्स लगा देते हैं। अभी जो है मैं अपने trading hall के पीछे की साइड तक आ चुका हूँ। यहाँ पर थोड़ी डर्ट रह गई थी तो अभी ये यहाँ पर लगा देता हूँ मैं। तो मेरा प्लान कुछ ऐसा है कि बीच में जो है मैं थोड़ी सी गैप रखूँगा, बीच के अंदर का भी हिस्सा थोड़ा सा बढ़ाऊँगा मैं। तो यहाँ पर ये एक दो तीन चार पाँच और ये छः, तो ये छः ब्लॉक्स हो गए। अब ये सातवां ब्लॉक तोड़ो। अब जो है मैं ये सातवां आठवां, ओके ये यहाँ पर एक ब्लॉक आएगा, फिर यहाँ पर एक ब्लॉक, फिर इधर एक ब्लॉक और फिर पीछे वापस से एक नी, नीचे एक ब्लॉक। अब ये जो बचा कुचा ब्लॉक है उसको तोड़ देता हूँ मैं। वैसे ही अब जो है ये भी तोड़ देता हूँ। वैसे अब ये एक दो तीन चार, इधर ये पांचवा रख देता हूँ। रुको फिर से गिनता हूँ, एक दो तीन चार, ये पांचवा ब्लॉक, ये और ये छठवां ब्लॉक। अब यहाँ से वापस से वही डिज़ाइन कंटिन्यू।
ओके, अब ये जो है उभरा हुआ हिस्सा लगेगा। अब जो है यहाँ से कोने तक लेके चलते हैं और वहीं पर और यहाँ से वापस से वो कोने वाला डिज़ाइन शुरू, ताकि ये थोड़ा सा उभार नज़र आएगा। अरे गलत लगा दिया, सॉरी गलत लगा दिया। ओके, ये यहाँ पर ब्लॉक लगेगा। अरे इसको तोड़ो यार, डर्ट डर्ट बीच में बहुत आ रही है। ओके, इसको भी तोड़ ही देता हूँ। ठीक है, ये थोड़ी ज़्यादा खुद गई, कोई नहीं। ओके, अब जो है मैं फिर से भूल गया। ओके, यहाँ पर एक ब्लॉक लगेगा। अब यहाँ से इस तरफ एक ब्लॉक, ये एक मिनट, यहाँ एक और आगे लगेगा ना, कुछ गलत तो नहीं कर दिया? हाँ नहीं, गलत नहीं है, सही है। ओके ओके, अब यहाँ से ये सब कुछ पूरी तरह से मैं कर देता हूँ। चलो Minecraft की शाम होते होते यहाँ पर जो है मैंने ये कर दिया और अभी भी गेम पीसफुल मोड में है। चलो तुमको इसका ऊपर से व्यू दिखा देता हूँ। ये ऊपर से कुछ इस तरीके से नज़र आएगा। ठीक है, तो अभी यहाँ पर दीवार लगाना शुरू करते। दीवार से पहले सबसे पहले तो आएगा दरवाज़ा। दरवाज़ा किधर है भाई? इधर तो सारे प्लैंक्स है, वो भी थोड़ी गलत वाले प्लैंक्स है, एक्स्ट्रा लेके आने पड़ेंगे। दिमाग में मेरा अलग ही कह सकते हो अलग डिज़ाइन था, एंड टाइम पे बदल गया, तो उसके चक्कर में इधर थोड़े ब्लॉक्स कम पड़ने वाले हैं। कोई नहीं, मैं बाद में लेके आ जाऊंगा। फिलहाल जो है यहाँ पर लगभग पाँच ब्लॉक्स की ऊंचाई की जो है मैं दीवार बनाने वाला हूँ, क्योंकि एक ब्लॉक तो फ्लोर पे चला जाएगा, चार ब्लॉक्स इसलिए ताकि गोलेम्स वहाँ पर रह सके उनके प्रोटेक्शन के लिए। तो यहाँ पर एक दो तीन चार मतलब पाँच ब्लॉक्स की जो है बन जाएगी पूरी दीवार। वाह क्या कविता कर दी। <laughs> कोई नहीं, खैर फिलहाल ये सारी की सारी दीवार कंप्लीट कर देते हैं, मेरी बहुत हड्डियाँ टूटने वाली है। ओके, लगभग दीवार तो हो चुकी है, अब बस छत बना रहा हूँ। ब्लॉक्स कम पड़ रहे हैं, कम ना पड़ जाए भाई। एक तो पहले से ही लगभग तीस स्टैक मैंने स्टोन माइन करके रखा है, और ये फास्ट फॉरवर्ड, अरे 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 गिर गया। अबे यार क्रॉसर जरा सा हिल गया, उसके चक्कर में वो गिर गया। आज पता नहीं कविता क्यों कर रहा हूँ। फिलहाल एम एल जी मारते हैं, चलो बच गया। ओके, तो मैंने यहाँ पर पूरी दीवार लगा दिया। आगे से थोड़ा टूटा फूटा लग रहा है क्योंकि उधर चेस्ट रखी हुई है, चेस्ट में सामान है, वो सब कुछ मुझे बाद में हटाना पड़ेगा। फिलहाल तुम ये साइड का व्यू देख लो। साइड से मैंने कुछ इस तरीके से बनाया हुआ है, और ये बीच का कंपार्टमेंट है, वो बाद में उसका बताता हूँ क्या करना है। फिलहाल तो ये यहाँ पर ये पीछे की साइड में जो है ऐसी रख दिया है। अभी ऐसा लग रहा है कि कोई किला हो, एक तरीके से एक फोर्ट्रेस।
कुछ वैसा फीलिंग आ रही है इसमें से। ऊपर मुझे स्लैब्स लगाने पड़ेंगे बहुत सारे, क्योंकि ऊपर गोलेम स्पॉन होना ना शुरू कर दे, वरना उधर नीचे की जगह ऊपर स्पॉन हो जाएंगे, क्योंकि नीचे तो बहुत सारे विलेजर्स घूमते रहते हैं। तो अभी जो है स्लैब्स थोड़े से लेके आ चुका हूँ, लेकिन मुझे लग रहा है कम पड़ेंगे। और है क्या अपने पास स्लैब? नहीं, फिलहाल जो है वही लगा लेता हूँ मैं। ओके, अब मैं वहाँ पर वापस से यहाँ पर ऊपर आ चुका हूँ। अभी जो है मैं यहाँ पर वॉल्स लगाने वाला हूँ, क्योंकि मैं नहीं चाहता ज़ॉम्बी साला ऊपर स्पॉन हो जाए, नीचे घुस के मेरे विलेजर्स पे अटैक कर दे, इसलिए मैं जो है यहाँ पर वॉल्स लगाने वाला हूँ। तो यहाँ पर आए आ नहीं पाएंगे वो ज़ॉम्बीज वगैरह, इसलिए मैं दो दो डबल वॉल लगाने वाला हूँ। सत्यानाश, वॉल भी कम पड़ गई, वाह कितना वो स्टोन तोड़ाओगे, मैं तोड़ना पड़ेगा मेरे को अभी यार, और थोड़ी वॉल्स बनाने पड़ेंगी। मेरे स्टोन ब्रिक का सत्यानाश हो चुका है, सत्यानाश, स्टोन ब्रिक वेस्ट हो गया। <laughs> कोई नहीं, और तोड़ना पड़ेगा। फिलहाल टॉर्च हाथ में पकड़ लेते हैं। ओके, अब मैं ये सब कुछ कंप्लीट करने के बाद आपसे मिलता हूँ। ठीक है, अभी पूरा एक्सटीरियर हो चुका है, एक्सटीरियर मतलब पूरा आउटसाइड। अब मैं जो है इंटीरियर इसका बनाने वाला हूँ। थोड़ा यूट्यूब से इंस्पिरेशन लिया, थोड़ा कुछ इधर से उठाया, थोड़ा उधर से उठाया। अगर अच्छा लगे तो बता देना, अगर अगर अच्छा लगे, अभी तक वीडियो देख रहे हो तो वीडियो को लाइक कर दो अगर आपको अच्छी लग रही है तो। अभी इसके अंदर और काम करना बाकी है। मैं थोड़ी ये भी ले लेता हूँ अपने लिए, क्या बोलते हैं वो शवल, मैं नाम क्यों भूल जाता हूँ आइटम्स का बार बार। मैं जो है बीच में थोड़ा सा अलग सा एरिया बनाने वाला हूँ। अब जो है यहाँ पर पूरा का पूरा जो है मैं वाइट प्लेटफॉर्म बनाने वाला हूँ। वाइट क्या बोलते हैं वो, इनको इन लॉक्स का नाम मैं भूल गया यार, वो सब कुछ मैं भूलते जा रहा हूँ। इधर तो कोई ब्लॉक आएगा नहीं, इधर इधर जो है स्टोन ब्रिक ही आ जाएगा। तो फिलहाल ये यहाँ पर लगा देते हैं। इधर नहीं, इधर तो कुछ नहीं, इधर आएगा शायद से, जाने तो बाद में देख लेता है इसका। फिलहाल यहाँ पर पूरा वाइट जो है फ्लोर कर देता हूँ। ओके, अभी जो है मैंने एक और डोर लगा दिया है। अब वो इसलिए ताकि विलेजर्स यहाँ से बाहर भाग ना सके, वरना विलेजर्स डोर ओपन करके यहाँ से बाहर भाग सकते हैं। इसलिए एक आयरन डोर लगाऊंगा जो कि बटन से खुलेगा और बटन ऊपर ऊपर साला ये एड ऑन, अबे यार बनाने वाले ने भी एड ऑन ढंग से बनाया नहीं है। रुको, ये पहले टॉर्च को हटाना पड़ेगा तभी कुछ करूँगा मैं। रुको, इसका बाद में क्या करूँ, टॉर्च को हटा ही देता हूँ, जाने दो।
अभी फ़िलहाल बाकी इधर वुड वगैरह वुड है ही नहीं साला। अंदर का इंटीरियर कैसे बनाऊँ मैं, इधर तो कुछ खास खास है नहीं। कोई नहीं, अभी अंदर चलते हैं, अभी अंदर का सब कुछ कर लेता हूँ मैं। फ़िलहाल यहाँ पर मैं टॉर्चेस लगा देता हूँ ताकि कोई भी मॉब यहाँ पर स्पॉन ना हो सके। यहाँ पर भी बाहर टॉर्चेस लगा देते हैं। ऊपर एक हो गई, नहीं इधर नहीं, इधर साइड में। दरवाज़ा ना टूटे, दरवाज़ा ना टूटे, नहीं टूटा। खैर ये यहाँ पर लगा दिया। अब अंदर चलता हूँ। अरे चलना, स्टेयर्स लगानी पड़ेगी। फिलहाल इधर डोर लगा देता हूँ, ये ऊपर का बटन, ताकि सिर्फ मैं यहाँ पर आ जा आवन जावन कर सकूँ, वरना वो सारे के सारे विलेजर्स इधर उधर भागना स्टार्ट करेंगे और फिर ज़ॉम्बी बन जाएंगे, ज़ॉम्बीज उनको मार डालेंगे। ए, लगता है इसको तोड़ना पड़ेगा, ए, इधर स्टोन ब्रिक लगाना पड़ेगा। ओके, तो मैंने यहाँ पर जो है थोड़ी सी रोशनी कर दिया। अब जो है यहाँ पर ओक प्लैंक्स लगाऊंगा, बस इतने ही, क्योंकि आगे जो है मैं स्टेयर्स लगाऊंगा। अभी इन ये जो होगा प्लेटफॉर्म विलेजर्स के लिए, उनके वर्किंग स्टेशंस के लिए, और जो बीच का ये जो मैंने खाली छोड़ा है जहाँ पर मैं अभी खड़ा हूँ, वो मेरे लिए, ताकि मैं जो है यहाँ पर ट्रैवल कर सकूँ। अब यहाँ पर भी थोड़ी सी एक टॉर्च लगा देता हूँ टेम्पररी, क्योंकि मेरे पास ज़्यादा ये है नहीं, नहीं मेरे पास तो साठ है। कोई नहीं, अंदर भी लगाने पड़ेंगे, अंदर भी बहुत सारे मेरे को लगेंगे। क्या बोलते हैं, मैं आइटम्स के नाम क्यों भूल जाता हूँ बार बार। इधर भी लगा देता हूँ। फिलहाल मैं जो है ये पूरी तरफ कर देता हूँ। यहाँ पर मैं सारे स्टेयर्स लगाने वाला हूँ, वो भी कनेक्ट करके एक दूसरे से कनेक्ट हो जाएंगी। ये बीच का रास्ता एकदम अलग शाही रोड वाली फीलिंग देती है भाई, शाही कुछ अलग सा ही रोड, अलग सा ही रास्ता। तो मैंने अभी यहाँ पर पूरा का पूरा जो फ्लोर कंप्लीट कर चुका हूँ मैं अभी, और आगे का भी करना बाकी है। फ़िलहाल यहाँ पर मैं एक क्या बोलते हैं, एक अलग तरीके से, एक अलग तरीके का ये कह सकते हो तुम स्ट्रक्चर, जहाँ पर जो है विलेजर्स के वर्किंग टेबल्स होंगे, जहाँ पर वो अपना काम करेंगे। डर्ट है क्या मेरे पास, मेरा सिर भिड़ रहा है ऊपर की छत से, तो मैं कर नहीं पाऊँ पा रहा हूँ ज़्यादा। मैं कोबल स्टोन ज़्यादा मैं स्टोन ब्रिक लेके नहीं आया, ज़्यादा ऊंची मैं बना नहीं सकता, वरना इधर की लुक ख़राब हो जाएगी। ये जो मैं अभी बना रहा हूँ ना, उसकी लुक के लिए मैंने उसको थोड़ा सा ये नीचे करके रखा है। अभी जो है यहाँ पर स्ट्रिप्ड स्प्रूस लॉग लगेंगे। मैं स्प्रूस स्प्रूस नहीं, सॉरी क्या बोल रहा हूँ मैं, ओक ओक लॉग्स, सॉरी गलत बोल रहा हूँ मैं, क्या बोल क्या रहा हूँ मैं, ये ओक लॉग्स है, स्प्रूस नहीं। ओके, अभी इनको मैं पूरा छील देता हूँ, स्ट्रिप। ओके, अब ये एक और ओक लॉग, अभी इस ओक लॉग के ऊपर जो है मैं टॉर्च लगाऊंगा ताकि रोशनी हो जाए। और यहाँ पर नीचे जो है वर्किंग टेबल लगाऊंगा। अभी ये जो है बचे कुछ, अभी इधर एक और दीवार एक तरीके से ये सिर्फ एक ही विलेजर का वर्किंग टेबल हो जाएगा, ये एक विलेजर के वर्किंग टेबल की जगह। ओके, अब ये यहाँ पर एक डर्ट ब्लॉक ताकि खड़ा हो सकूँ। अब ये स्प्रूस लॉग, ओके अब ये बन चुका है। अब ये वापस से यहाँ पर कंटिन्यू करके पूरा का पूरा करना पड़ेगा मेरे को कंटिन्यू। ओके, तो मैं आ चुका हूँ। फिलहाल तो कोई विलेजर्स नहीं है और ना ही कोई वर्किंग टेबल है। अभी जो है मुझे पूरा वर्किंग टेबल लगाने पड़ेंगे। मैं अपने साथ सारे वर्किंग स्टेशंस लेके आ चुका हूँ। अब एक एक जगह पे वर्किंग स्टेशंस लगाने वाला हूँ। मैं दो चार वर्किंग स्टेशंस जो है एक्स्ट्रा लेके आया हूँ मेरे फ़ायदे के लिए। बाकी सभी टाइप के लगभग वर्किंग स्टेशंस लेके आ चुका हूँ ब्रूइंग स्टैंड के साथ। अब ये मत पूछना कि ब्रूइंग स्टैंड कहाँ से लेके आ गए, तुम नेदर में गए थे क्या? बिल्कुल भी नहीं, नेदर में जाने के बगैर ही मिल गया मेरे को। मेरे पास के विलेज में नहीं था, बहुत दूर से लेके आया हूँ। अब उसका भी शॉर्ट मैंने अपने यूट्यूब चैनल पर डाला हुआ है, तो वो भी चाहो तो तुम देख लेना यूट्यूब पे सर्च करके। तो फिलहाल सारे के सारे वर्किंग स्टेशन में लगा देता हूँ। वो तो हो गया ट्रेडिंग वाला हिस्सा। अब यहाँ पर जो है मैं विलेजर्स को सोने के लिए जगह बनाने वाला हूँ। नहीं, मैं लाइट्स लगाऊंगा, अंधेरे में नहीं रखूँगा। शुक्र मनाओ गेम पीसफुल में। सोचो अगर गेम को मैं इजी या हार्ड मोड में कर देता तो क्या होता। फिलहाल तो मैं पीसफुल में रखूँगा। माइनिंग वगैरह कोई एडवेंचर करना हो तभी मैं सीधा जो है इजी या फिर हार्ड मोड करूँगा, वरना अगर ऐसे बिल्ड बनाते टाइम क्रीपर आ गया, वो फूट गया तो भाई मेहनत की ऐसी की तैसी हो जाएगी। तो फिलहाल जो है यहाँ पर ओक लॉग्स जो है मेरे पास, लॉग्स नहीं सॉरी, मेरे पास प्लैंक्स है, तो ये प्लैंक्स यहाँ पर लगा देता हूँ। फिलहाल यहाँ पर हर जगह पे जो है लैंटर्न लगा देते हैं। यहाँ पर भी एक लगाओ और एक यहाँ पर भी लगाओ। ओके, अब जो है लगभग हर जगह पर रोशनी हो चुकी है। बचे कुछ रोशनी बाद में करूँगा, सबसे पहले फ्लोरिंग करना स्टार्ट करते हैं। चलो मैंने बेड्स तो लगा दिया, अब बस कुछ ही बेड्स बचे हैं, वो बेड्स भी यहाँ पर लगा देता हूँ मैं, ताकि यहाँ पर विलेजर्स के सोने की जगह हो जाए। मैंने थोड़ी ज़्यादा ही बेड्स ले लिए ताकि यहाँ पर ज़्यादा विलेजर्स हो सके। जितने वर्किंग स्टेशन से सिर्फ उतने विलेजर्स काफ़ी नहीं होंगे, थोड़े और विलेजर्स, क्योंकि अगर कोई विलेजर ज़्यादा दाम बढ़ाए तो उसको मार के दूसरा विलेजर भी तो तुरंत उधर काम में आए।
ओके, तो फाइनली अपना पूरा का पूरा trading hall बन के कंप्लीट हो चुका है। मैंने जो है आगे यहाँ पर स्टेयर्स लगा दिए है। मेरे को तो थोड़ा लग रहा है हर जगह पे स्टेयर्स लगा देनी चाहिए। आपको क्या लगता है, मुझे यहाँ पर जो मैंने पिलर्स आगे करे वहाँ पर लगा देनी चाहिए क्या स्टेयर्स? खैर मैं आपको बाहर से तो दिखा ही चुका हूँ, फिलहाल अभी अंदर से दिखाता हूँ क्योंकि अंदर से मैंने आपको ज़्यादा दिखाया है नहीं। तो ये अपना पहला डोर ये यहाँ पर लगानी पड़ेगी क्या? कोई नहीं, बाद में सारी टॉर्चेस वगैरह देख लूँगा मैं बाद में। फिलहाल अंदर से दिखाता हूँ। ये अपना पूरा का पूरा trading hall जहाँ पर मैंने जो है ट्रेडिंग का नहीं मतलब वर्किंग स्टेशन लगा दिए है। हर जगह हर टाइप के वर्किंग स्टेशन यहाँ पर मौजूद है। हाँ, बस tool smith smith weapon smith armourer वो थोड़े ज़्यादा कर दिए। और फार्मर का अगर तुम सोच रहे हो तो मैंने उनके लिए अलग बनाया हुआ है। ये यहाँ पर बैरल्स लगा दिए हुए है, वो मछली का कुछ बिजनेस करता है ना, तो यहाँ पर थोड़ी मछली वाली थीम। पफर फिश जो मुझे वॉन्डरिंग ट्रेडर से मिली, और साथ ही में जो ट्रॉपिकल फिश है वो भी मुझे वॉन्डरिंग ट्रेडर से मिली। और जो दो कॉर्ड है वो मैं खुद जो है पानी से गोते लगा के पकड़ के लेके आया हूँ। और मैंने पानी की तादाद बढ़ाने के लिए नीचे जो है ये लगा दिए, क्या बोलते हैं वो केल्प केल्प। और यहाँ पर दो बैरल लगा दिए। फिलहाल पानी के अंदर जाऊंगा तो भाई बहुत दिक्कत होगी। ये केल्प केल्प फार्म तो साला इधर ही बन गया, इधर ही केल्प उग रहा है। मैंने बस एक ही केल्प डाला था, बाकी तो सारे केल्प तो मैंने तोड़ लिए थे। इतनी जल्दी सारे उग, उग भी गए, वाह। ये तो हो गया फिशरमैन का काम। और ये अपना पूरा का पूरा उनका रेस्ट एरिया जहाँ पर वो विलेजर्स अब नाइट स्पेंड करेंगे। बीच में जो है मैंने बेल लगा दिए हुए हैं ताकि विलेजर्स इधर उधर हल्ला करे तो उनको एक जगह पे खड़ा कर सकूँ, एक जगह पे ला सकूँ। और ये अपना फार्मर का जगह मैंने वहाँ पर थोड़े खेत बनाया हुआ है, बाकी कुछ नहीं, ताकि वहाँ पर फार्मर्स फार्मिंग कर सके। ओके, फिलहाल अब कुछ बचा है क्या? ओके, तो फाइनली अब यहाँ पर विलेजर्स को यहाँ से वहाँ पर शिफ्ट करने की बारी आ चुकी है। तो यहाँ पर फ़िलहाल बाहर मुझे बोट लेके जानी पड़ेगी। अब इनको लेके जाता हूँ। सबसे पहले इनका वर्किंग स्टेशन तोड़ो। है, इसने जॉब छोड़ दी। और लो, इसने दूसरी जॉब पकड़ ली। अबे चपड़ गंजू, मैंने वो कोल्ड्रन अपना लावा इकट्ठा करने के लिए रखा है, तेरे को जॉब देने के लिए नहीं। अबे यार, इनको जैसे तैसे लेके जाना पड़ेगा। अभी पहले ये ब्लॉक तोड़ देता हूँ। साला दोनों विलेजर्स ने मेरा दिमाग खराब कर दिया यार, जैसे तैसे लेके आया हूँ इनको, साला आ ही नहीं रहे थे। हैं, वो दूसरा वाला किधर है? जा भाई अंदर। ये लाइब्रेरियन, वाह सीधा लाइब्रेरियन ही बन गया ये। अबे तेरे को बेड पे नहीं जाना है?
हाँ ओके, का गए कहाँ पे भाई? वो देखो उसको। अबे तू उस तेरे को उधर लैंटर्न के ऊपर क्या दिख रहा है? जो लैंटर्न के ऊपर चढ़ गया ये कैसा बंदा है भाई? जा ना सीधा अपने। इसको देख लो, इसको बेड के ऊपर जाना ही नहीं है। मैं थोड़ी सी केल्प तोड़ लेता हूँ। ओके दूसरा दिन। अब मैं जो है विलेजर्स से ट्रेडिंग सॉरी ट्रेडिंग नहीं ब्रीडिंग करवा सकता हूँ। ये रहा, ये फ्लेचर बन गया। अब इसको जो है ब्रेड दे देता हूँ और इसको भी थोड़ी सी ब्रेड दे दे देता हूँ, क्योंकि एक को ब्रेड दे दोगे तो दूसरे को ब्रेड अपने आप स्प्रेड करता रहेगा। ओके अब मैं यहाँ पर चलता हूँ, क्योंकि जब तक ये मेरे को देखते रहेंगे, ये ब्रीडिंग नहीं करेंगे, तब तक मैं यहाँ पर थोड़ा बाकी का सामान ठिकाने लगा देता हूँ। तो रियल लाइफ के दो तीन दिन के बाद मैं वापस यहाँ पर अपने trading hall में आ चुका हूँ। एक चीज़ आपको दिखानी है, ये बताना ये बीटा वर्जन में मैंने अपडेट करा है उसकी वजह से या फिर सचमुच में। तो मैं ये फार्मर वाली जगह तुमको दिखाना भूल ही गया था। तो ये रहा फार्मर। ये फार्मर को मैंने मैक्स लेवल पे कर चुका हूँ मैं अभी अपग्रेड ट्रेडिंग कर करके। ज़रा नीचे जाऊँ, ज़रा और थोड़ा नीचे जाऊँ, और नीचे जाता हूँ तो मेरे को गोल्डन कैरेट मिलता है, वो भी कितना, तीन एमरल्ड के बदले में ये मेरे को तीन गोल्डन कैरेट दे रहा है। वाह, गोल्डन एप्पल भी दे दे भाई। तो फाइनली trading hall कंप्लीट हो चुका है, और जिसका सबूत आपके हाथ में, सॉरी मेरे हाथ में, क्या बोल रहा हूँ मैं, गोल्डन कैरेट जो मैं फार्मर से ट्रेडिंग करके ला चुका हूँ। तो उम्मीद है दोस्तों आपको आज की वीडियो अच्छी लगी होगी। अगर आपको ये वीडियो ज़रा भी अच्छी लगी तो प्लीज़ इस वीडियो को लाइक कर देना, और अगर आप मेरे चैनल पर नए तो कर दो सब्सक्राइब। देख के मत भागा करो, क्योंकि अभी और बहुत कुछ एडवेंचर करना बाकी है। लगभग चालीस पचास एपिसोड तो आ ही जाएंगे शायद से, क्योंकि इसके अंदर बहुत कुछ एक्सप्लोर करना बाकी है। तो उम्मीद है आपको आज की वीडियो अच्छी लगी होगी। मैं मिलूंगा आपसे ऐसे ही किसी मज़ेदार धमाकेदार वीडियो में, तब तक के लिए अलविदा।